नमस्कार, मैं priyanka, आप देख रहे हैं 4 PM। दिल्ली से लेकर उत्तर प्रदेश तक बवाल मचा हुआ है। आप अच्छे से जानते हैं कि सियासी उठापटक अपने उफान पर है। सीएम yogiadityanath को दिल्ली तलब किया गया है। सीएम yogiadityanath nitiayog की बैठक में शामिल होने के लिए पहुंचे हैं। सीएम yogiadityanath दिल्ली के 3 दिवसीय दौरे पर हैं और इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के साथ मीटिंग हुई है। आपको बता दें, खबरें निकलकर सामने आई है कि keshavprasadmaurya सीएम yogiadityanath के पहले अपनी निजी गाड़ी में दिल्ली पहुंचे हैं, चुपचाप पहुंचे हैं। और तो और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अनुप्रिया पटेल ने भी मुलाकात की है। अनुप्रिया पटेल, आप जानते हैं कि मोदी की केंद्रीय मंत्री हैं, yogiadityanath की कार्यशैली पर सवाल खड़ा कर चुकी हैं और कहना है कि yogiadityanath पिछड़ों के साथ भेदभाव करते हैं। इन सब के बीच BIG BREAKING निकलकर सामने आई है कि बीजेपी आला कमान के टॉप 7 दिल्ली में मौजूद हैं, हाई प्रोफाइल मीटिंग हो रही है और अब आर पार की स्थिति पैदा हो चुकी है और अब फैसला होकर ही रहेगा। तो दिल्ली में क्या कुछ हो रहा है, क्या अपडेट निकलकर सामने आया, क्या बयान दिए जा रहे हैं, keshavprasadmaurya ने क्या कहा है, yogiadityanath क्या कर रहे हैं और गृह मंत्री अमित शाह ने कैसे बड़ा खेला कर दिया है, आपको एक एक करके खबरें दिखाएंगे, बयान सुनाएंगे और इस पर चर्चा करेंगे। चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं 4PM संपादक sanjay sharma जी। नमस्कार सर।
नमस्ते
सर, फिर से उत्तर प्रदेश की खबरें लेकर आ गए हैं आपके पास और उत्तर प्रदेश की खबर हो और सर से राय ना ली जाए तो ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि सर हैं जो बताएंगे कि आखिर माजरा क्या है। तो सर, लगातार आप भी कांटेक्ट में हैं, बातचीत कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है ये जो मीटिंग पर मीटिंग बुलाई जा रही है, असल का में इसमें क्या होने वाला है, अब क्या होने वाला है?
देखिए, अभी मेरे हिसाब से अभी कुछ नहीं होगा।
अच्छा।
और कुछ चैनल पे खबर चली कि, अ, हाई कमान जो है वो दोनों डिप्टी सीएम से नाराज है। कुछ जगह ये खबर चली कि योगी जी से सहमत है, हाई कमान डिप्टी सीएम से नाराज है।
हम्म। हम्म।
हाँ, डिप्टी, दोनों डिप्टी सीएम की इतनी हैसियत नहीं है कि बिना दिल्ली के इशारे के वो बगावत की सोच भी लें।
हम्म।
उन्होंने जो बयान दिए हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने जो बयान दिए हैं, जब दिल्ली से इशारा नहीं होगा तो कोई yogiadityanath के खिलाफ बोलने की हिम्मत नहीं करेगा।
हम्म।
मोदी जी खुद इशारा कर रहे हैं। आप देखिए, अनुप्रिया पटेल मोदी जी की मंत्री चिट्ठी लिखती हैं योगी जी को कि भाई आपके यहाँ जो भर्ती चल रही है उसमें पिछड़ों के, दलितों के पदों पे न्याय नहीं मिल रहा है।
हम्म।
सबसे सेंसिटिव मुद्दा है, सबसे संवेदनशील मुद्दा है पिछड़ी जाति। पिछड़ी जाति के मुद्दे को लेकर yogiadityanath को घेरने के लिए मोदी जी की मंत्री अनुप्रिया पटेल चिट्ठी लिखती हैं और, और फिर yogiadityanath बदले में उनकी बहन पल्लवी पटेल को बुला लेते हैं, एक एक नहीं दो दो बार बुला लेते हैं, जो सपा की विधायक है।
फिर चुपचाप मीटिंग। हम्म। हम्म।
उसके बदले में मोदी जी अनुप्रिया पटेल को बुलाते हैं, फोटो खिंचाते हैं, ट्वीट करते हैं। तो ये जो रस्सा कशी है ये किसको समझ में नहीं आ रहा।
हम्म।
आज सुबह मेरी भारतीय जनता पार्टी के तीन विधायकों से बात हुई, तीनों का कहना यह था कि हमारी समझ में नहीं आ रहा कि हम इधर जाएं या उधर जाएं। उनका कहना था कि हम करें तो करें क्या, दरोगा हमारी बात सुनने को तैयार नहीं, तहसील में हमारी बात सुनने को तैयार नहीं, उत्तर प्रदेश में भ्रष्टाचार का तांडव चल रहा है, लेकिन हम इधर जाएं या उधर जाएं तय नहीं हो पा रहा। रायबरेली के फायर ब्रांड नेता हैं दिनेश प्रताप सिंह, राहुल गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ा उन्होंने, बड़े करीबी अमित शाह जी के। उन्होंने ट्वीट किया कि राजा को पिता और माँ का दोनों का भाव रखना चाहिए, पिता की तरह डांटना चाहिए, माँ की तरह दुलार करना चाहिए, ऐसा ही नहीं है डांटते रहना चाहिए जैसे हमारे मोदी जी करते हैं। तो ये सीधा सीधा सा डांट कौन रहा है, मतलब मुख्यमंत्री डांट रहे हैं, अच्छा व्यवहार कौन कर रहा है, दिल्ली कर रहा है।
हम्म।
दिनेश प्रताप सिंह ने क्यों किया?
हम्म।
वो इसलिए किया कि वहां की विधायक है अदिति सिंह।
हम्म।
इतना हंगामा होने के बावजूद अदिति बीजेपी का चुनाव प्रचार करने के लिए रायबरेली नहीं गई।
हम्म।
रायबरेली का बच्चा बच्चा जानता है कि वो yogiadityanath के सबसे करीबी हैं, इसलिए वो नहीं गई। तो ये सारी बातें इतना ज्यादा गड़बड़ गड़बड़ हो गई है, एक दूसरे पे आरोप लगा रहे हैं।
हम्म।
एमएलसी हैं प्रांशु, प्रांशु जी एमएलसी हैं, युवा मोर्चे के अध्यक्ष हैं, उन्होंने सीधा निशाना छोड़ दिया। वो योगी खेमे के माने जाते हैं कि अगर योगी जी के संगठन के जो लोग बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं, अपनी जाति की बात कर रहे हैं, तो अगर मैं अपनी जाति के वोट नहीं दिला पा रहा तो किस बात का नेता? वो सीधा निशाना केशव मौर्य की तरफ था कि केशव मौर्य मौर्य वोट नहीं दिला पाए, केशव मौर्य अपनी विधानसभा में हार गए, लोकसभा में जो चुनाव हुए थे उनकी विधानसभा हारी, खुद विधानसभा का चुनाव हारे, उनके लोकसभा का सीट हार गई, तो केशव मौर्य किस दम पे वो मुख्यमंत्री की दावेदारी करें?
हम्म।
एक तीर इधर से चलता है, बदले में दो तीर उधर से चलते हैं। तो ये जो खिचड़ी बन गई है, भाजपा के हाई कमान की भी अब हैसियत नहीं बची है कि वो इस खिचड़ी को निपटा लें।
हम्म।
और मैं आज आपसे खुलासा कह रहा हूं, कर रहा हूं, मेरे सूत्र बता रहे हैं ये अभी मामला और सड़ेगा, ये गंदगी और बढ़ेगी।
हम्म।
एक एक दो दो चार चार विधायक इस तरह विद्रोह करेंगे, अपने मन की पीड़ा कहेंगे। कम से कम दस विधायकों के बयान आ गए हैं, ये और बयान आएंगे, फिर बड़ी संख्या में विधायकों के बयान सामूहिक आएंगे।
हम्म।
और फिर जब ये गंदगी ज्यादा फैल जाएगी तो मुझे लगता है, मेरा दिल कह रहा है, मेरे सूत्र कह रहे हैं, यहाँ पे ऑपरेशन गुजरात होगा। एक ही दिन में सीएम और दोनों डिप्टी सीएम हटा दिए जाएंगे और नया सीएम होगा, नया डिप्टी सीएम होगा, ये नए चेहरे आएंगे।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र और हरियाणा तक शायद उत्तर प्रदेश में गंदगी का इंतजार करेगी।
हम्म।
दोनों को समझाने की वाली बातें आएंगी, टीवी चैनलों पे बयान आएगा कि हमने योगी जी को कह दिया, योगी जी बहुत अच्छे हैं, योगी जी बहुत प्यारे हैं। इस तरह का बयान मोदी जी की तरफ से आ जाएगा, शाह की तरफ से आ जाएगा, नड्डा जी की तरफ से आ जाएगा कि योगी जी का कोई मुकाबला नहीं है। लेकिन राजनीति में जब किसी की तारीफ कर रहे होते हैं तो उसके पैर खींच रहे होते हैं।
हम्म, सही।
और उदाहरण मैं आपको बता दे रहा हूं, मोदी जी ने मोहनलाल खट्टर के लिए कहा, बड़े अच्छे दोस्त थे मेरे, मेरी मोटरसाइकिल पे घूमते थे, चौबीस घंटे हटा दिया।
हम्म। हम्म, हम्म।
वो गए उत्तराखंड में, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री की तारीफ़ करी, जैसा तो मुख्यमंत्री देखा ही नहीं, चौबीस घंटे में हटा दिया। मेरे उदाहरण ऐसे सामने हैं। तो अगर योगी की तारीफ़ की जा रही है मतलब खतरा और बढ़ रहा है। तो भाजपा के अंदर ये जो लड़ाइयाँ चल रही हैं priyanka जी, ये अभी और बढ़ेंगी, शांत होने वाली नहीं है।
सही बात है सर। और जब तस्वीर निकलकर सामने आई थी, जब एनडीए की संसदीय दल की बैठक हुई थी, जो पीठ थपथपा दी थी सीएम yogiadityanath की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, इसकी भी बहुत ज्यादा चर्चा हुई थी। और जहाँ तक रही हैसियत की बात, जाहिर सी बात है अभी हैसियत नहीं हो पा रही है, वरना तो गृहमंत्री अमित शाह पूछते थोड़ी ना है, अभी तक तो हटा दिया गया होता। जब राजस्थान में हो सकता है, मध्य प्रदेश में हो सकता है, तो उत्तर प्रदेश में भी हो सकता है। लेकिन हाँ, अभी इंतजार है जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। तो सर आपने जैसा कि कहा कि अभी तारीफ हो रही है, तो तारीफ के साथ तो मीटिंग भी हो रही है और मीटिंग पर मीटिंग की जा रही है। अब इस मीटिंग को लेकर सर एक BIG BREAKING निकलकर सामने आई, एबीपी news चला रहा है, इसमें लिखा हुआ है कि डिप्टी सीएम के बर्ताव से बीजेपी हाईकमान नाराज हुआ है। तो सर अभी तक कल तक कहा जा रहा था कि डिप्टी सीएम को सपोर्ट मिल रहा है बीजेपी आला कमान का, और अब डिप्टी सीएम से बीजेपी आला कमान ही नाराज हो गया। क्या कहेंगे सर इस पर?
ये बयान को बिल्कुल इसके अर्थ को उल्टा करके रखिए। जैसे मैंने पहले कहा, brijeshpathak और केशव मौर्य दोनों की इतनी हैसियत नहीं थी कि वो yogiadityanath के खिलाफ एक शब्द बोल लें। भाई पहले से चला आ रहा था, लेकिन नहीं इनको बुलाया गया। दिल्ली मुख्यमंत्री से ये नहीं पूछे कि डिप्टी सीएम पूरे प्रदेश का होता है, आप प्रदेश के अलग अलग मंडलों की मीटिंग कर रहे हैं, उसमें नहीं बुला रहे हैं। जब इलाहाबाद की कर रहे हैं तो केवल केशव मौर्य को बुला ले रहे हैं, लखनऊ की कर रहे हैं तो brijeshpathak को बुला ले रहे हैं। तो क्या वो एक मंडल के नेता है? डिप्टी सीएम का मतलब प्रदेश का डिप्टी सीएम।
हम्म।
और दोनों जो हैं बिना दिल्ली के इशारे के कर रहे हो, ये बीजेपी का छोटे से छोटा कार्यकर्ता मानने को तैयार नहीं है।
हम्म।
लड़ाई तभी शुरू होगी क्योंकि क्या किसको नहीं पता कि मोदी के और योगी के संबंध क्या है।
हम्म।
मोदी जी का जीवन खराब कर दिया yogiadityanath ने, उनकी सरकार ने।
हम्म।
ये जो नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू की तरफ टुकर टुकर करके देखते हैं मोदी जी, उनका चेहरा कुमला गया।
हम्म।
जीत के जब बीजेपी के कार्यकर्ताओं को संबोधित करने आए, आँख में आँसू थे, जय श्री राम का नारा भूल गए, जय जगन्नाथ करने लगे। हालत देखिए मोदी जी की हालत क्या हो गई है, पार्लियामेंट के अंदर नहीं बोल पा रहे हैं, चेहरा उतर गया, बाहर नहीं बोल पा रहे। किसने की हालत? yogiadityanath ने, क्योंकि उन्होंने yogiadityanath की हालत करी थी।
हम्म।
yogiadityanath बहुत जिद्दी स्वभाव के हैं, उन्हें सत्ता को ज्यादा प्यार नहीं लगता। क्या भूल जाएँगे कि जब एक्सप्रेस वे का उद्घाटन हुआ था वो फोटो कि मोदी जी गाड़ी में जा रहे हैं, yogiadityanath पीछे पीछे दौड़ लगा रहे हैं। आपने yogiadityanath की सारी ब्रांडिंग खत्म करने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
हम्म।
पिछले चुनाव में आपको याद होगा कि संघ ने, बीजेपी ने प्रेशर डाला yogiadityanath से कि केशव मौर्य के घर जाइए आप, और मजबूरी में yogiadityanath को केशव मौर्य के घर जाना पड़ा।
हम्म।
लोगों ने मजाक भी उड़ाई कि योगी जी क्या हो गया आपको, आप सत्ता को लात मार दिया करते थे, अब आप इतना झुक गए, अब सत्ता आपको इतनी अच्छी लगने लगी कि आपने अपना स्वाभिमान ताक में रख के आप केशव मौर्य के घर चले गए।
फूलपुर में चुनाव हराने हारने की कहानी बच्चे बच्चे को पता है। केशव मौर्य उनकी पूरी टीम कहती है, बहुत गंदे शब्दों में कहती है कि योगी आदित्यनाथ ने उनको हरा दिया। योगी आदित्यनाथ की टीम कहती है कि जो विधायक का चुनाव नहीं जीत पाया वो प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने का सपना देख रहा है।
हम्म।
तो ये जूतों में जो दाल बट रही है ये अभी खत्म होने वाली नहीं है, ये अभी इब्तिदाई इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या।
हम्म। वही कुछ होता हुआ भी नजर आ रहा है सर। मीटिंग पर मीटिंग बुलाई जा रही है और कहा जा रहा था कि सीएम योगी के साथ मीटिंग होने वाली है, लेकिन अब खबर निकलकर सामने आई है कि टॉप सेवन जो कि 3.0 सरकार आई है, मोदी सरकार आई है, उसके बाद पहली बार दिल्ली में मौजूद है। खबर भी देख सकते हैं, इसमें लिखा भी है कि यूपी बीजेपी आरएसएस के सात नेता दिल्ली में जुट गए हैं और केंद्रीय नेतृत्व के साथ यूपी पर आज चर्चा हो रही है। क्या कहेंगे सर इस ब्रेकिंग पर?
priyanka जी, आरएसएस के नेता मोहन भागवत जी से लेकर नीचे तक दिल में सब योगी के साथ होंगे, क्योंकि वो पूरा सब जानते हैं कि मोदी जी ने संघ की हैसियत खत्म कर दी है, मोहन भागवत की हैसियत खत्म कर दी है।
हाँ जी। हम्म।
मोहन भागवत ने मोदी जी के लिए क्या क्या नहीं कह दिया, सब कुछ तो कह दिया कि कुछ लोग होते हैं जो भगवान बनने की कोशिश करते हैं, महामानव बनने की कोशिश करते हैं, सारे तीर तो मोदी जी की तरफ से। कौन कहता है कि मैं बायोलॉजिकल नहीं हूं, मैं एक तरह का मैं अवतार हूं, मोदी जी कहते हैं।
हम्म।
तो मोहन भागवत जिस तरह तीर छोड़ रहे हैं वो किसी से छुपा है, लेकिन संघ की मजबूरी यह है कि वो योगी को इसलिए बढ़ा रहे हैं कि वो मोदी को नीचा दिखाना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन योगी की संघ की समस्या यह है कि विधायक योगी के साथ नहीं है। वो साथ इसलिए नहीं है कि यूपी की नौकरशाही ने योगी की बैंड बजा दी।
हम्म।
कुछ चर्चित नाम है एसपी गोयल, उनके प्रमुख सचिव, एक से एक भ्रष्ट अफसरों की तैनाती करा दी। मैंने पहले भी कहा, लखनऊ में नगर आयुक्त था, उसको आपने इतना करप्ट था, उसको आपने श्रावस्ती का डीएम बना दिया।
हम्म। जी।
लखनऊ में तमाम घोटाले के आरोपी, मतलब एक आईएएस ऐसा जिसकी ससुराल की प्रॉपर्टी को इनकम टैक्स ने अटैच कर दिया और ये कहा कि इतना भ्रष्ट है, उसको एलडीए के वीसी बना के रखा, उसको डीएम बना दिया इटावा का। तो ऐसे भ्रष्ट अफसरों के लिए कहा जाता है कि एसपी को तैनात करा रहे हैं।
हम्म।
अब विधायकों की पीड़ा यह है कि जिले के थानेदार नहीं सुन रहे, डीएम नहीं सुन रहे, एसपी नहीं सुन रहे।
हम्म।
प्रधानमंत्री के क्षेत्र बनारस में चार साल की बच्ची का बलात्कार हुआ, वीडियो वायरल कर रहा है, मतलब आदमी वीडियो कॉल करके कह रहा है बीस लाख रुपए रिश्वत दे दो आईपीएस। तो प्रदेश में जो अराजकता का नाच नाचा गया, योगी आदित्यनाथ नौकरशाही को संभालने में विफल हो गए, नौकरशाही ने लूट मचा दी।
हम्म। बिल्कुल।
ये विधायकों की पीड़ा है। तो बात दोनों तरफ से ना बराबर बराबर वाले मामले हैं। अगर आप संगठन के कार्यकर्ताओं की नहीं सुनेंगे, सारे विधायकों की पीड़ा है, संगठन की पीड़ा है कि जो सपा बसपा के लोग हैं वो पैसा दे के अपना काम करा ले रहे हैं, ठेके ले ले रहे हैं, या ठेके आ जाएंगे गुजरात के लोगों के।
हम्म। हम्म।
आपका कार्यकर्ता कितने साल दरी बिछाएगा? वो बेचारा चौदह साल पंद्रह साल दरी बिछाता रहा, अभी भी दरी बिछा रहा है, माल काट रहे कोई और।
हम्म।
तो ये जो करप्शन बढ़ गया, ये मैंने ईमानदारी से पंद्रह सालों में इतना भ्रष्टाचार देखा नहीं, जिले जिले में लूट मच गई है। तो ये पीड़ा है उन लोगों की, तो ये पीड़ा जायज भी है।
बिल्कुल सर।
सरकार दो सवा दो ढाई साल बाद चुनाव है, किस मुंह से आप चुनाव लड़ने जाएंगे जब कार्यकर्ता उदास हो जाएगा, विधायक उदास हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
अब समस्या ये है नेतृत्व की अगर योगी जी को हटाते हैं तो ठाकुर जाति आँखें बंद करके समाजवादी पार्टी में चली जाएगी।
हम्म।
ठाकुर की भली सात परसेंट, आठ परसेंट, छह परसेंट जो भी वोट हो, लेकिन गाँव में प्रभुत्व रखते हैं, दबंग होते हैं, बाहुबली होते हैं। अब अगर योगी को नहीं हटाएँगे, केशव मौर्य के अपमान के नाते पिछड़े चले जाएँगे, पिछड़ी जाति चली जाएगी।
हम्म।
तो बीजेपी ने जो कीले कांटे बोए हैं अपने रास्ते में, उन पे चल गए, अब अपने पैरों पे जख्म करने का वक्त आ गया है, कोई रास्ता निकलेगा नहीं इतनी आसानी से।
और जो कुछ हो रहा है साफ दिखाई दे रहा है सर, अफसरशाही हावी है, ये लोग नहीं बोलते थे, चुप रहते थे, बहुमत की सरकार थी भाई, लेकिन जैसे ही बहुमत गया तो बीजेपी के ही नेता, बीजेपी के ही विधायक पर अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे रहे हैं, yogiadityanath के खिलाफ बोल रहे हैं, बीजे और देखा जाए तो बीजेपी आला कमान का भी सपोर्ट मिल रहा है, इसीलिए खिलाफ बोल भी पा रहे हैं। लेकिन इन सबके बीच सर ये दिलचस्प है कि अखिलेश यादव भी मजे ले रहे हैं और समाजवादी पार्टी से लगातार बयान तो एक तो निकल के सामने आ रहे हैं, केशव प्रसाद को लेकर पता नहीं वाईफाई मोहरा वोहरा पता नहीं क्या क्या।
हम्म।
और अब देखिए खबर है सर, समाजवादी पार्टी की मीडिया सेल की तरफ से शेयर की गई खबर है कि योगी से पहले निजी गाड़ी से दिल्ली पहुँचे केशव मौर्य, यूपी सदन में दोनों एक छत के नीचे मगर दूर दूर। अब इसी को समाजवादी पार्टी की तरफ से शेयर किया गया और उसमें लिखा है कि सुनो केशव प्रसाद मौर्य, सीएम योगी के सामने दिख भी मत जाना, कहीं ऐसा ना हो सीएम तुम्हारा वही मौके पर इलाज कर दे।
<laughs>
इस पर क्या कहना?
अब वो समाजवादी पार्टी के लोग इतना मजाक कर रहे हैं, एक तो उन्होंने स्टूल मंत्री नाम उनका प्रचारित कर दिया, बेचारे एक स्टूल में फोटो आ गया कि योगी जी कुर्सी बैठे वो स्टूल में बैठे हैं, तब से उनका नाम स्टूल मंत्री हो गया।
हाँ। हम्म। हम्म।
और कल उनको अखिलेश यादव ने वाईफाई का पासवर्ड कह दिया।
हाँ।
समाजवादी पार्टी एक तीर से दो शिकार कर रही है। वो इस बहाने केशव मौर्य पे हमला करके मैसेज दे रही है पिछड़ों को कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर पिछड़ी जाति की कोई महत्व नहीं है, बीजेपी पिछड़ा विरोधी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिस तरह से अखिलेश यादव ने पीडीए मजबूत किया है, पिछड़ा दलित मुस्लिम मजबूत किया है, कांग्रेस में राहुल गांधी जिस तरह आए एक मोची के चले गए, ये दोनों की जोड़ी जिस तरह वोट बैंक मजबूत कर रही है उसकी नींदें उड़ गई हैं।
हम्म।
बीजेपी को समझ आ रहा है कि उनतीस में ये जितनी सीटें आ गई हैं, कहीं ऐसा ना हो कि अगर यही हाल रहा तो हम डबल डिजिट में भी ना आ पाए।
हम्म।
तो ये डर पैदा हो गया है बीजेपी के अंदर और मुझे रास्ता कोई नजर फिलहाल तो नजर नहीं आ रहा priyanka जी।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल रास्ता खराब से खराब और होता चला जा रहा है। उनतीस सीटें कम हो गई, उपचुनाव में भी हार दिखाई दे रही, विधानसभा चुनाव का पता नहीं, मुख्यमंत्री रहेगा कि नहीं रहेगा ये तक तो पता नहीं है। आखिरी सवाल लूँगी सर, आज nitiayog की दिल्ली में बैठक हुई, सबसे ज्यादा चर्चा का विषय ये रहा कि ममता बनर्जी ने मीटिंग को बीच में छोड़ दिया, पहली बात, और दूसरा सर नीतीश कुमार इस मीटिंग में नहीं पहुँचे। आपको तो सबसे बड़ा पैकेज मिला था, आपको तो दौड़ते हुए जाना चाहिए था, india को और, अ, मैसेज देना चाहिए था कि एनडीए मजबूत है, लेकिन क्या चल रहा है, मीटिंग में गए नहीं मोदी की और अपने आवास पर मीटिंग बुला ली, क्या कहेंगे?
देखिए नीतीश कुमार को खुद नहीं पता होगा कि तीन घंटे बाद उनका मूड कैसे रहने वाला है, ऐसा लोग कहते हैं।
हाँ जी।
दूसरा, नीतीश कुमार नायडू से ज्यादा बढ़िया बार्गेन करने में निकले, पहले माल ले लिया, अब, अब इशारे करने शुरू कर दिए।
हम्म। हम्म।
और मोदी जी को मैं कह रहा हूँ चेहरा जो कुमलाया है वो इस वजह से कुमलाया है।
हम्म, हम्म।
नीतीश कुमार दाएँ बाएँ हुए और मोदी जी का तापमान बढ़ना शुरू हुआ।
हम्म।
इतना आसान नहीं है। अब जो ये जो बत्तीस तैंतीस सांसद जुटाना आसान नहीं है।
हम्म।
एक के बाद एक बगावत की खबर आ रही है। आज महाराष्ट्र से खबर आ रही है, अजीत पवार का एक विधायक टूट के शरद पवार की तरफ़ चला गया।
जी जी।
तो आपके हालात दिन पर दिन रोज एक आपका एक नेता नाराज़ हो रहा है, एक नेता टूट के जा रहा है। नीतीश कुमार के पैतरे ने पूरा दांव बिगाड़ दिया और ममता बनर्जी ने बड़ा बढ़िया गेम खेला। कल तक गोदी मीडिया कह रहा देखो फूट पड़ गई india गठबंधन में, ममता बनर्जी नहीं जा रही हैं, कुछ कर नहीं पा रहे।
हाँ। india से फूट कर हाँ।
गई गई और पूरा रायता बिगड़ दिया। आज टीवी पे केवल ममता बनर्जी की नाराज़गी की खबरें चलनी थी, मजबूरी थी।
हम्म।
उन्होंने कहा मेरा माइक बंद करा दिया। माइक बंद करने की कहानी एक तरफ़ लोकसभा अध्यक्ष पर आरोप लगता है वो माइक बंद करा देते हैं, इधर मोदी जी पर लग रहा है माइक बंद करा देते हैं। ये माइक शब्द ही बीजेपी के लिए खराब साबित हो रहा है और मुझे लगता है जनता ने भी इस बार माइक थोड़ा खराब कर दिया, तभी सीटें इतनी कम आ गई।
हाँ हाँ। हम्म। बिल्कुल सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर। माइक खराब कर दिया, हालत भी खराब कर दी और इतनी खराब कर दी कि बीजेपी के ही नेता आपस में भिड़े जा रहे हैं, वो भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के सामने ये हो रहा है। हालत ऐसी हो चुकी है कि मोदी जी मीटिंग में मौजूद है, ममता बनर्जी उठकर चली जा रही है, बीच में ही मीटिंग से बगावत कर दे रही हैं। नीतीश कुमार मीटिंग में जा नहीं रहे हैं और वहीं दूसरी तरफ़ दिल्ली में टॉप सेवन जो नेता हैं वो जुट रहे हैं। खबरें निकलकर सामने ये आ रही हैं कि अब तो आर पार की स्थिति हो चुकी है। तो फ़िलहाल क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन जो खबरें हैं उनसे तो इतना साफ़ हो चुका है कि बहुमत जाने के बाद मोदी सरकार की हालत टाइट है और कितनी टाइट हो चुकी है आप इन जवाबों से, इस चर्चा से, इस खबर से, इन बयानों से अंदाजा लगा सकते हैं। तो फ़िलहाल इस पूरी चर्चा पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।